भाजपा जिला उपाध्यक्ष दिलीप मुदगल और भाजपा विधायक लोधी आमने सामने, एक ने जड़े ताले, दूसरे ने तुड़वाए, किराए को लेकर हुई घमासान। shivpuri में फोर व्हीलर शोरूम को अनुबंध से पहले खाली करने से रोकने पर अड़े भाजपा जिला उपाध्यक्ष दिलीप मुदगल शनिवार को विधायक प्रीतम लोधी ने एंट्री की। दरअसल भवन मालिक की हैसियत से मुदगल ने शोरूम पर ताले लगा दिए थे, जिन्हें विधायक लोधी ने पुलिस के साथ आकर तुड़वा दिया और शोरूम को खाली करा दिया। shivpuri बाईपास पर टाटा मोटर्स का शोरूम भाजपा जिला उपाध्यक्ष मुदगल के भवन में किराए पर चल रहा था। टाटा मोटर्स के साथ जनवरी 2025 तक का अनुबंध था। इस दौरान नया शोरूम बड़ौदी के पास बन जाने से ऑटोमोबाइल और डीलर मुकेश अग्रवाल इस किराए का भवन खाली करना चाह रहे थे। सितंबर में इसे खाली करने पर भवन मालिक मुदगल ने जनवरी तक के अनुबंध का हवाला दिया। उनका कहना था कि एक माह पहले दिसंबर तक इसे खाली कर देना है। इसके साथ ही शोरूम खाली करने से रोकने ताला डाल दिया। इस पर डीलर मुकेश अग्रवाल ने अपने मित्र पिछोर विधायक लोधी को मदद के लिए बुलाया। शोरूम संचालक मुकेश अग्रवाल का कहना है कि हमारा नया शोरूम बन चुका है, इसलिए सितंबर का किराया देकर शोरूम खाली करने की बात कही गई थी, लेकिन भवन मालिक अनुबंध के मुताबिक जनवरी तक रोकने पर अड़े थे। जब हमारा शोरूम बन चुका है तो हम अनावश्यक किराया क्यों देंगे। भाजपा जिला उपाध्यक्ष दिलीप मुदगल का कहना है कि हमारे साथ टाटा मोटर्स का जनवरी तक का अनुबंध था। यदि शोरूम बन गया है तो एकाध माह कम यानी दिसंबर तक खाली कर देते, लेकिन आज पिछोर विधायक और पुलिस के साथ आकर दादागिरी से ताला तोड़कर शोरूम खाली कर दिया, जो पूरी तरीके से गलत।